हेलो गाइस, मैं राजेश भंडारी आज आपके लिए एक टॉपिक लेकर आया हूँ, isolator और circuit breaker. इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है, ठीक है। देखो वर्किंग दोनों की सेम होती है, मगर इनमें थोड़ा डिफरेंस होता है, ठीक है। तो दोनों ये क्या है, एक स्विचिंग डिवाइस है, ठीक है। आज हम इनमें दोनों में डिफरेंस देखते हैं और ये कैसे काम करते हैं वो भी हम समझेंगे, ठीक है। तो दोनों एक स्विचिंग डिवाइस है। स्विचिंग का मतलब सर्किट को ऑन करना, ऑफ करना, ठीक है। कोई भी सर्किट है, ट्रांसमिशन लाइन में भी हो सकता है, ठीक है, या आपके कोई सा भी सर्किट होगा उसमें सर्किट को ऑन ऑफ करना, वो दोनों काम करता है क्या, isolator और circuit breaker, ठीक है। अब हम इस डायग्राम के थ्रू समझते हैं कि कैसे काम करता है, ठीक है। सबसे पहले तो हमें isolator के बारे में समझना चाहिए, isolator होता है क्या है, ठीक है। ये इसका सिंबल है, इसको ऐसे शो करते हैं। तो isolator तो तुम्हारा कब यूज़ होता है, कब सर्किट को ब्रेक करता है, जब तुम्हारा मान लो कोई ट्रांसमिशन लाइन है और वहाँ पे हमें मेंटेनेंस का काम करना है, यानी वहाँ पे कोई काम करना है, तो हम क्या करते हैं, काम करने तो उस जो लाइन है उसमें कोई करंट नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो वहाँ पे उसको ब्रेक करने के लिए यूज़ करते हैं isolator. तो सबसे पहले ये समझना चाहिए कि isolator जो है नो लोड पे काम करता है, ठीक है। यानी जब कोई लोड कनेक्ट नहीं होता, यानी जब कोई लाइन में कोई करंट करंट नहीं होता, तब इसको क्या करते हैं, ओपन करते हैं, ठीक है, ठीक है। यानी लाइन में जब तक कोई करंट नहीं होगा तब इसको ओपन किया जाए, यानी जब लाइन में करंट होगा तब इसको ओपन नहीं करते, ठीक है, तब तक ये क्लोज रहता है। जबकि जो circuit breaker है ये नो लोड और ऑन लोड दोनों पे काम करता है, यानी जब सर्किट में करंट होगा या नहीं होगा तब भी काम करता है, ठीक है। यानी कभी भी हमें अगर लाइन में काम करना है, सबसे पहले समझ लो कोई भी circuit breaker होता है उसके दोनों साइड isolator लगा होता है, ठीक है। तो अब जब हमें इस लाइन में काम करना होगा, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, पहले इस circuit breaker को यहाँ से ऑफ करेंगे, ठीक है, यहाँ से ओपन करेंगे, तब जाके ये isolator को, दोनों isolator को ओपन करेंगे, ठीक है। कहने का मतलब है कि पहले circuit breaker को ऑफ किया जाता है, तो circuit breaker को जब हम ऑफ कर देंगे इस लाइन को तो इसमें कोई करंट फ्लो नहीं होगा, तब हम isolator को ऑफ करेंगे, ठीक है, तब इनको ओपन करेंगे। क्यों करते हैं isolator को ओपन? ताकि अगर कभी मान लो किसी ने circuit breaker को ऑन कर दिया तो वो उस लाइन में करंट आ जाएगा और जो उस लाइन में काम कर रहे होंगे उनमें क्या आ जाएगा, उनको, उनके लिए खतरा हो सकता है, ठीक है। तो सेफ्टी पर्पज़ के लिए isolator यूज़ करते हैं। ये मैनुअली ऑपरेटेड होते हैं, ठीक है, मैनुअली ऑपरेटेड, ठीक है, यानी इसको हाथ से आप ऑपरेट करते हैं, ठीक है। जो हा, जो हाई केवी की लाइन होती है वहाँ पे मोटर के थ्रू भी इसको ऑपरेट किया जाता है, जबकि छोटी केवी, छोटी केवी तक की लाइन को क्या मैनुअली ऑपरेटेड होते हैं, जबकि जो circuit breaker होते हैं आपके ऑटोमेटिक, ठीक है, ऑटोमेटिक और मैनुअल दोनों होते हैं, इनको ऑटोमेटिक और मैनुअल दोनों तरीके से हम ऑपरेट कर सकते हैं। ठीक है, इसमें कोई आर्क उत्पन्न नहीं होती, यानी जब ये कॉन्टैक्ट आपस में खुलते हैं तो हमें पता है कि मान लो दो कॉन्टैक्ट है, ये आपस में पहले चिपके हैं, जैसे ही हम इसको ओपन करेंगे तो जब ये दो कॉन्टैक्ट खुलेंगे तो यहाँ पे हाई, जब हाई करंट होगी, हाई वोल्टेज होगी तो क्या होगा, आर्क इंड्यूस होगी, मगर isolator में कोई आर्क इंड्यूस नहीं होती। क्यों? क्योंकि इसमें उस समय कोई करंट नहीं होती, नो लोड, क्योंकि इसमें कोई करंट फ्लो नहीं होती, करंट फ्लो नहीं होगी तो इसमें कोई आर्क इंड्यूस नहीं होगी, जबकि circuit breaker में क्या होती है, आर्क इंड्यूस होती है। ठीक है, तो उसको हम कम करते हैं, कुछ इंसुलेटिंग मटेरियल उनमें डालते हैं, जैसे एयर होगी, ठीक है, आपका वैक्यूम हो गया, तो इस तरीके के अलग अलग circuit breaker आते हैं आपको। ठीक है, तो इतना समझ में आ गया ये नो लोड पे काम करता है, ये ऑन लोड और नो लोड दोनों पे काम करता है, मैनुअली ऑपरेटेड होता है, ये ऑटोमेटिक और मैनुअल दोनों तरीके से काम करता है। अब हम इसमें आगे समझते हैं। तो isolator का तो मैंने आपको बता दिया कब काम करता है। ठीक है, जब हमें कहीं कब काम, कब हम इसके यूज़ करते हैं, जब हम कभी ट्रांसमिशन लाइन में काम करना हो, ठीक है, मेंटेनेंस का काम करना हो, तब isolator का यूज़ करते हैं। circuit breaker कब काम करता है? circuit breaker हम जैसे नॉर्मल कंडीशन, यानी कभी हमें ऑन ऑफ करना है तो उसके लिए भी यूज़ करते हैं, या कभी एबनॉर्मल कंडीशन जैसे कभी शॉर्ट सर्किट हो जाता है या ओवरलोड हो जाता है, ठीक है, कोई भी फॉल्ट हो जाता है, उस केस में भी circuit breaker क्या करेगा, ऑटोमेटिक उस सर्किट को ऑफ कर देगा, यानी वहाँ को ब्रेक कर देगा उस लाइन को। ठीक है, यानी ये सेंसिबल डिवाइस होता है, यानी इसमें सेंस, ये सेंस करता है, यानी इसको कोई सिग्नल देता है, वो सिग्नल कौन देता है, रिले। ठीक है, रिले यूज करते हैं जो इसको सिग्नल देते हैं, सिग्नल देने के बाद ये सर्किट को ब्रेक करता है। ठीक है, तो रिले यूज करते हैं, तो रिले क्या करेगी, जैसी कोई फॉल्ट होगा तो रिले पे जो करंट होगी वो इसको एक सिग्नल देगी circuit breaker को, और circuit breaker उस सर्किट को ऑफ कर देगा। ठीक है, जिससे जो भी इक्विपमेंट हमारे ट्रांसमिशन लाइन या सर्किट में लगे हैं वो सब क्या हो जाएँगे, सेफ्ट हो जाएँगे, सेफ हो जाएँगे। ठीक है, उनमें कोई, कोई उनमें मतलब वो कोई खराब नहीं होंगे। ठीक है, तो ये होता है circuit breaker का काम। ठीक है, कभी एबनॉर्मल कंडीशन यानी शॉर्ट सर्किट या कुछ भी होता है, ओवरलोड होता है, तो रिले से एक सिग्नल आएगा circuit breaker को, जो circuit breaker क्या करेगा, उस सर्किट को ऑफ कर देगा। ठीक है, जिससे कि जो भी इक्विपमेंट लगे होंगे वो सेफ हो जाएँगे। अब हम इसमें समझते हैं, ठीक है, अब दूसरी चीज़ समझते हैं इसमें कि जो circuit breaker होता है वो होल सर्किट को ब्रेक करता है, यानी ये अगर मैं circuit breaker को यहाँ से ऑफ कर दूँगा तो पूरा जो सर्किट होगा ये ऑफ हो जाएगा। ठीक है, जबकि isolator में क्या होता है, इंडिविजुअल सर्किट को ऑफ किया जाता है। जैसे ये isolator है तो ये इस सर्किट को ऑफ करेगा, ये वाला isolator इस सर्किट को ऑफ करेगा। ठीक है, तो ये इंडिविजुअल ऑफ करते हैं आपके। तीसरी चीज, यहाँ पे मैंने एक earthing switch भी यूज कर रखा है। ठीक है, ये क्यों यूज़ होता है? ये यूज़ होता है कि जब हम मान लो isolator को यहाँ से ऑफ करते हैं तो लाइन में जो भी चार्ज रह जाता है, रेसिडुअल चार्ज रह जाता है, वो सारा क्या ग्राउंड में चले जाए, ठीक है। तो जैसे ही हम इसको ओपन करते हैं, ठीक है, तो ये जो ये लाइन होती है अर्थ स्विच से अर्थ से कनेक्ट हो जाती है और जो भी चार्ज होता है वो यहाँ इसके अंदर चले जाता है, यानी जो भी चार्ज इसमें रहता है वो अर्थ में चल जाता है। तो अर्थ स्विच का काम यही होता है कि जब हम isolator को ओपन करते हैं तो लाइन में जो चार्ज होगा वो अर्थ से, अर्थ स्विच से अर्थ में चला जाएगा। जैसे हम इसको ओपन करेंगे ये क्लोज हो जाएगा, ठीक है। जैसे हमने इसको ओपन किया तो ये अपने आप ही क्लोज हो जाएगा और ये अर्थ से कनेक्ट हो जाएगा। जैसे ही हम इसको क्लोज करेंगे isolator को, ये खुद ही ओपन हो जाएगा उस केस में, ठीक है। तो ये काम होता है इनके। बाकी एक क्वेश्चन, एक, एक क्वेश्चन और बनता है कि ये क्या है, isolator एक मैकेनिकल डिवाइस है, ठीक है, और जबकि circuit breaker क्या है, एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, ठीक है। इसमें तुम्हारे आई जी बी टी, ठीक है, ट्रांजिस्टर ये लगे होते हैं और ये एक मैकेनिकल डिवाइस है। तो I hope आपको ये isolator, circuit breaker और earthing switch तीनों समझ में आया होगा, ठीक है। इसमें जो इंपॉर्टेंट चीज़ें थी वो मैंने आपको समझा दी, ठीक है। ऑन लोड, नो लोड पे काम करता है और ऑन लोड पे काम करता है, ठीक है। मैनुअली ऑपरेटेड होता है, ऑटोमेटिक मैनुअल ऑपरेटेड होता है, ठीक है। तो बाकी जो इंपॉर्टेंट चीज़ें थी मैंने आपको इसमें डिस्कस कर दी। तो thank you.